सरकार जहां एक तरफ गिरामेंड लोगों को मुफ्त अनाज देने की बात कह रही है तो वहीं विभाग के करमचारी सियोजनपर सरकार की नीती को खोगला साबित करने में लगे हैं जिसका उधारण FCI गुदांपर देखने को मिला जहां गियों की बोरी में मिट्टी की मिलावट मिलने के बाद हुई शिकायत के बाद D.A.S.O. ने जांच कराये जाने की बात कही है केंदरो राज्ये की भाज़पर सरकार के सबका साथ सबका विकास शब्द को निशब्द करने के लिए सरकारी मशीनरी और सरकारी करमचारी कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं जिसका उधारन आज उस समय देखने को मिला जब FCI गदाम पर आए गेहों की बोरी को जांच किये जाने के बाद उसमें मिली मिट्टी को देखा तो कुछ लोगों को हैरत भी हुई तो कि इसमें गेहों के साथ मिट्टी भी मिली हुई थी इस बात की शिकायत जब उच अध कि भलाई चाहती हो लेकिन विबागें लोग अपनी जीब बरने में लगे हैं तक में आया रहा है इसमें मट्टी और गेहों दोना मिलुआ है तो मुझे यह सूचना पराप्त हुई कि जो FCI का जो मजहूला है मजहूला में जो FCI का गुदाब है वहां से जो ट्रक आई है उसमें गेहों की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो मैंने अपने गुदा प्रवारी को रोप दिया कि आप उस गेहों को उतारो के नहीं मैं खुद टीम लेके आ रहा हूं और तेदी क्वालिटी अच्छी होगी तभी उतरेगा तो यहां पर मैं भी मौजूद हूँ मेरे साथ SMC के इस्टिक मनेजर हैं उसके अलमा मेरे इस्पेक्टर स्वेगर अभी है मैंने छो गेहों के बैक को चेक किया है और जिसमें आरदिकानस बैक जो भी मैंने खूल के देखा है उसकी गुन वर्ता अच्छी नहीं है जिसमें मिट्टी मिल्या मिला हुआ हो है तो अभी मैंने इसको रोक दिया है और जिलादिगारी मवदे के तरफ से मैं एफसी आई को एक पत्र लिखवा कि इसकी गुनवत्ता की जाच करा हूँगा और उसके बाद फिर आगे समंधित जो भी होगा यह दि कुई दोसी होगा तो कराई जाएगा मतलब एफसी आई का चुकि मैटर है तो एफसी आई ही करेगा